रमस्ते बाला जी इंदी ट्यारों में मैं फिट से आ गई हूं आप लोगों की स्वागत करने मैं फिट से लेकर आई हूं एक जनरल लव रिडिंग में जो लोग नो कॉंटेक्ट या फिर सेप्लिशन के सीचेशन में है और जानना चाहते हैं आपकी पॉर्शन की कहिन फिलिं इतना भी आपके साथ रेजोनेट करता है उसको अपकिएगा बाकी को छोड़ दीजिए हो सकता है बाकी रिडिंग किसी और से रेजोनेट कर जाए तो सांसाइन मौनसाइन किसी भी साइंस है अगर अब लिब्रा हो यानि तुला राशी हो और नो कॉंटेक्ट का आपका प्रिफिक भी नहीं है एनर्जी भी वाइस वर्षा होते रहते हैं यह रेडिंग होगी उन्तिस में से लेके चार जूम तक इस रेडिंग को आप कुछ के साथ रेजोनेट करवा सकते हो जितना रेजोनेट करें वह एम देखेंगे आपकी पोसन की करेंट फिलिंग्स क्या ह हैं फिर देखेंगे उनका एक्शन क्या रहेगा और अंत में देखेंगे आइंग्जल की गाइडियंस क्या है आपके लिए देख लेते हैं आपकी पोसन की करेंट फिलिम्स लिब्रा यानि तुपराश टावर फोर पांटकसन फाई बहुत सोर्स के कार्ड मुझे लगते रिस्ते में बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा परिशानी है अप लोगों की रिस्ते में ये रिस्ता तो सही चल रहा था कुछ दिन पहले मैंने जो रिडिंग की थी उसमें भी मैंने देखा रिस्ता सही चल रहा था लेकिन अचानक से मुझे लगता है कुछ ऐसी चीजे हुई है रिस्तों में जिसके लिए ना आप तयार थे ना आपके पौशन तयार था अने एक्सपेक्टेडली अचानक से रिस्ते में कुछ ऐसा परिवर्तन आया है जिसकी वज़ा से रिस्ता नो कॉंटक्ट या फिर सप्रेशन के सिचुएशन में चल गया है हो सकता है पैसों कोई भी प्रॉब्लेम चल रहा है आप लोगों में मतलब फिनेंशल अग्सेविलिटी के लिए भी आप लोग लग रहे हो साथी साथ आपका कहा हुआ कुछ बाते या पिर उन्होंने कुछ ऐसी बाते अपने दिल पे लगा के रखा है जिस बातों से ये कुछ को अलग नहीं कर पा रहे हैं साथी साथ ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने आपको कुछ ऐसा कहा जो वो खुद याद रख रहे हैं जिसकी वजासी ये चाहकर भी रिष्टे में आने पा रहे हैं, साथ इसाथ इनको इगो का भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लेम है, बहुत ज़्यादे इगोईस्टिक हैं, अगर इगोईस्टिक ना भी हुए, तो कुछ लोग ऐसे हैं कि सल्पर एक्सपेक्ट को रखते जो चीज वो बोल देते हैं, कर लेते हैं, उसको दुवारा से ये रिपीट नहीं करते हैं, जैसे वो कुछ एक फिल्मों में कुछ ऐसी है डायलग है ना कि मैंने जब कमिट्मेंट कर देता हूँ, तो मैं खुद का भी नहीं सुनती हूँ, इस तरह की ये का कुछ है, तो इ लेकिन आप से ये नहीं कहेगा, ना आप से कोई मदद लेगा, ना आपके सामने आपके ये अपने परिशानी को बया भी करेंगे, क्योंकि उनको जितना भी एगो है, दुनिया के सारे लोग अलग, आप अलग, आपके लिए अलग ये वियर करते हैं, तो ये नहीं आएंग ये आपके पास ऐसा ये करेंटली सोच रहा है, कितना भी तकलीफ हो, कितनी भी मेहनत करनी परें, कितनी भी परिशानी आएं, भी मुझे उनके पास नहीं जाना है, ये इनकी करेंट एनर्जी है, और ये सोच भी रहे हैं अपनी इगो की बज़ा से, आगे-ागे देखते है होता है क्या, अभी हम देखेंगे ये चाहते क्या है, ये इनकी करेंट एनर्जी है, परिए अपने दिल में बातों को दबा के रखना, बुरी बातों को याद रखना, पैसों के मामले में मेहनत कर रहा है बंदा, परिशान है, बहुत ज़्यादा स्थिती इनका जो है, ये लिब्रा, आप किसी टॉरस गर्गो क्याप्रिफन के साथ भी डिल कर सकते हो, कोई लियो हो सकता है, बॉटम अब देख में जस्टिस, देखो ये जो चाहते हैं, इनका जो सोच है, और चाहने में बहुत अंतर है, देविल, दे सान के कार्ड, दा एंप्रेस के कार्ड, मुझे लगता है, सान और एंप्रेस मैंने पिछले हपते भी जब रीडिंग की थी उसमें आया था, ये बंदा आपकी प्रती बहुत ज़्यादा एडिक्शन रखता है, आप इनके लिए औप्सेशन हो, एडिक्शन हो, किसी भी तरीके से आपको ये अपने से अलग नहीं देख सकता, लेकिन ये नो कॉंटर्ट का सिचुएशन चल रहा है, लेकिन बंदा इगो की वज़ा से एंट्री भी नहीं ले पा रहा है, लेकिन ये चाहते हैं आपको अपने बच्चों की मा या पीता के रूप में देखना, अगर आप पहले से ही इनके बच्चों की मा का या पीता हो, तो ये आपको तो पहले से ही देखता आ रहा है, इनको आप चाहिए, बाई हूक और तरीके से आपकी जो पावर है जो डिग्निटी है जो ब्यूटी या जो हैंसमने से उसको ये मिस कर रहा है कहीं ने कहीं ये देख रहा है कि इतनी खराब स्थिती में भी आप अपना इतना अच्छे से खयाल रख रहे हो ये कैसे हो सकता है कभी-कभी इनको ये लग रहा है कि आप जो हो इन दिनों प्रेग्नेंसी को तो मैनिफेस्ट नहीं कर रहे हो और अगर आप प्रेग्नेंट हो और बजा ये बंदा है आपके हस्वेंड हो सकते हैं जो ये है डेफिनेटल आपके हस्वेंड होंगे जिनका भी एनजी आ रहा है तो ये उस बजा से भी परेशान है तो क्यूंकि ये तो उस मेजर हैपिनेस को अचीव करना चाहते हैं अभी आप इनसे बाते बंद करके रखे हुए हो आप इनको इग्नोर कर रहे हो इस बजा से भी ये चाहते हैं कि आप जो भी कर रहे हो आप आओ इनके तरफ ये नहीं जा पाएंगे आपके तरफ इनका कितना भी आडिक्शन हो आट्रक्शन हो या फिर कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि आपके साथ जस्टिस करना तो चाहते हैं आपके साथ इंजस्टिस हुआ है बच्चों के साथ injustice हुआ रहे हैं, जो लोग शादी शुदा हैं, जो नहीं है वो शादी करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये आपके साथ justice तो करना तो चाहते हैं, लेकिन ये खुद कुछ नहीं करेंगे, खुद नहीं जाएंगे आपके पास, ये नजर गर के रखा हैं आपके तरफ, आप क्या कर रहे हो, सज रहे हो, सवार रहे हो, अपना खयाल रख रहे हो, इतने अच्छे से आप अपना खयाल रख रहे हो, इन चीजों पर इनका ध्यान है, ये महसूस कर रहा है कि आपके life में कोई major happiness आ रहा है अगर आप इनके साथ रिष्टे में नहीं हो मतलब शादी शुदा नहीं हो इनके साथ तो भी अगर आप मा बनने जा रहे हो या पिता बनने जा रहे हो इसकी नजर आप पर है अगर यहां कोई और है किसी third party वाला यह रिष्टा है जिनके साथ आपकी शादी है और आप किसी और के साथ भी रिष्टे में थे तो यह person अभी आपकी खुशी पर नजर गर के बैठा हुआ है अरे यह मेरे साथ रिष्टे में है और अभी यह माता या पीता बन रहे है यह कैसे हो सकता है यह चाहते हैं कि आपके साथ अपनी कुशी को enjoy करें लेकिन आप हो सकता है अभी अपनी कुशी अलग तरीके से देख रहे हैं आप माता पीता बनना चाहते हो या फिर यह चाहते हैं आपको छोड़के अलग तरीके से अपने परिवार के साथ justice करना लेकिन नजर आप पर है बिल्कुल है ये कुछ भी करे नजर आप से नहीं हट रहा है आपकी प्रतिम की नजर रहेगी और ये अपने लाइप में एक victorious moment को एक major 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 happy changes को feel करना चाते हैं खुश रहना चाते हैं परिवार को खुशी देना चाते हैं या तो आप चाते हैं ये परिवार को भी चाते हैं आपको भी चाते हैं आपकर नजर रखा हुआ है परिवार के साथ justice करना चाते हैं या तो अगर आप इनके साथ शाधी शुदा हो तो ये आपके साथ justice करना चाहते हैं, इनका जो addiction था, अगसी ये छोड़ना चाहते हैं, फिलाल के लिए, अब स्थिती आग लोगों को मालूम है, किस की स्थिती कैसी है, जो दिखाई दे रहा है, मैं वो बोल रहे हैं, खुशी आपके life में आ रहा है, ये चाहते हैं, पूरी कि माता या पिता बनने वाले हो, लेकिन किसी की नजर भी आप पर है, या तो जिनके साथ आपका रिस्ता है, वो है, आप उनको अभी बता नहीं रहे हो, लेकिन ये देख रहा है आपके person, कि आप तो बहुत खुश हो, आपके life में तो खुशी के बोचारे चल रहे हैं, आप इतना खुश का खयाल रख रहे हो, अपने परिवार का खयाल रख रहे हो, अपने आप का खयाल रख रहे हो, आप जो इतनी खुशी है आपको जो मिल रही है, और इनको तो दुखी दुख मिल रहा है, आप तो इनको भाव नहीं दे रहे हैं, तो इस बात से बंदा पर और अपना जो सोच है अपनी जो नजर है यह आप पर दरा हुआ है क्योंकि यह आप जानों और वो जाने कुछ लोगों के लिए तो definitely third party situation है क्योंकि रिष्टे में कुछ गरबर हुआ तब जाके आपने अपने लिए अलग सोचना शुरू कर दिया अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसकी वज़ा से आपने अलग सोचना शुरू कर दिया वही मुझे आपके साथ विस्ता नहीं चाहिए मुझे अपने परिवार चाहिए अपने family के साथ रहना है मुझे अपनी परिवार समालना है तो अब यह बंदा करे तो क्या करें यह खुद दिया नहीं रहे आपके सामने और अपने आपका जो नजर है यह आप पर देखके बैठा हुआ है आप किसी Capricorn Taurus वर्गो Capricorn के साथ दिल कर सकते हो कोई Leo हो सकता है कोई Aquarius हो सकता है अगर आपको रिडिंग अच्छी लगे है चानल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाइक श्यार और कॉमेंट करना भी ना भूलिएगा किसी को अगर परसुनल रिडिंग चाहिए तो description box में इसका डिटेल्स है आप उसे परके मेरे साथ contact कर सकते हो देख लेते हैं यह portion action क्या लेंगे आपके लिए लिब्रा यानि तुला राशी हम देखेंगे कि आपके portion क्या action लेंगे सीधी सब्दों में अगर कहूना यह इनको आपकी कुशी भई हजब नहीं हो रहा है देख लेते हैं एक्शन क्या हो सकता है बच्चों की मामला definitely है यह आ रहे हैं आपके तरफ अगर यह आपकी बच्चों की माता या पीता है तो definitely यह आ रहे हैं अगर नहीं भी है इनके साथ अगर आपका रिस्ता है तो भी यह आ रहा है अगर यह किसी और रिस्ते में थे तो भी उस addiction को छोड़के आपके तरफ आ रहा है डेफिनेटली रिकॉंसलेशन हो रहा है रिस्ते में और एक चांस आप लोगों को मिल रहा है bottom of the deck में chariot का card है और page of cups, knight of swords and six of wands के साथ मैं ये कह सकती हूँ ये एक stable offer भी आपको देना चाहते हैं जैसे कि आपको ही अगर आप इनके साथ शादी शुदा हो तो ये आपको बच्चों की माता या पिता बनाने के बारे में सोच रहा है एक major good news आपको देने जा रहा है आपके साथ एक happily ever life जिसे बोलते हैं वो पाना चाहते हैं ये आपके तरफ आ रहा है आपको surprise करेंगे कब आ जाएंगे आपको ये पता भी नहीं चलेगा ये बहुत ज़्यादा उताबले हैं ये आपको मेरे दाइद करता है मेरे पीछे दोरता है और मैं इनके पीछे दोर हूँ ये सोच के भी ये खुद को रोक रहा था लेकिन क्या करें अभी आप तो उनसे भी जादा आगे निकल गए आप साथ हो गये ये सेर है तो आप साथ हो तो ये कुछ नहीं कर पा रहेा इसलिए आर आपके तरफ, यह आपसे माफी मांगेंगे, आपको एकस्टेबल ओफर भी देंगे, और आने के लिए बेचैन भी है, और यह आ भी रहा है, खुद के लिए ना सही बच्चों के लिए आ रहा है, अगर यह आपकी बच्चों की माता या पिता है, अगर आप लोगों में शाद का खानिका ओफर देने आ रहा अगर ऐसा कुछ भी नहीं है स्ट्रिप प्यार करिस्ता है नौक ऑन्टक्ट में हो आपके लाइप में कोई और है तो भी आपके तरफ आ रहे हैं हर किमत में यह आपके तरफ आ रहे हैं जिस भी तरीके का रिस्ता आपका हूँ क्योंकि यह restless है इन डिसाईसिव है यह सोच नहीं पा रहे है कि इनको करना क्या है कभी सोच रहे हैं माफी मांग ले जाके एक सब्सक्राइब तरीके का रिस्ता हो यह आ तो रहा है अभी हम देखेंगे एंजल आपसे क्या चाहते हैं किको किस्वप़र उलता उखेंगषकितKUL कया का? किस्व़रपण सक्ववबने क।फ एंच लुवब ऑैड़यां किस्व़र पान में खुब सर हुआ ठाद हो जु़र एंग जैसा कार्ड आया था The situation will be improved Opportunities, look for a sign आपके जो भी स्थिती है भई ये change होने जा रहा है जैसा है वैसा रहेगा नहीं जिस स्थिती में आपका रिस्ता है वैसा रहेगा नहीं मैंने पहले ही कहा कि ये person आपके तरह आ रहा है दुसरी बात आपको कोई अच्छी opportunities मिल रहा है कोई great good news आपको मिलने वाला या तो आप कुद concept कर सकते हो या फिर आप बच्चों की माता या भी दबन सकते हो कोई major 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 happy good news आपको मिल सकता ये बंदा आप से मिलने आ रहा है साथ ही साथ जो है आपको यूनिवर्स की तरफ से कोई sign भी मिलेगी आपको उसका भी खयाल रखना है जैसे कोई synchronosis दिखाई दे कई कुछ feather गिर रहा है कई कुछ ऐसा हो रहा है जिससे आपको लग रहा है कि यूनिवर्स आपको कोई संकेत देना चाहते है तो आपको उसका भी खयाल रखना है आपको यूनिवर्स से कुछ को connect करने की कोशिश करनी है और जो भी परिशानी आपका चल रहा है आपकी दिमाग में चल रहा है लिब्रा उसका answers आपको यूनिवर्स जरूर देंगी और कुछ अच्छा आपके साथ होने जा रहा है आपको opportunity मिलने जा रहा है वो सकता है money, work, parenting कुछ भी आप माता बिता बन सकते हो आपको पैसे मिल सकते हैं आपको job मिल सकते हैं कुछ ऐसा जो blessings यूनिवर्स की तरफ से आपको मिलने जाना है वो एक great opportunity है और आपका जो स्थिती है वो change भी हो जाएगा तो इसके लिए यूनिवर्स का सूपी आदा करें और खुश रहें So thank you for watching और फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वास्त रहिए मस्त रहिए और वीडियो देखते रहिए